तो हम आपको एक प्रोडक्ट के बारे में बताने लगे हैं, उसका नाम है aviot earbuds। तो इस प्रोडक्ट के जो मॉडल्स हमारे पास अवेलेबल हैं वो ये हैं। तो ये मॉडल्स हमारे पास अवेलेबल हैं। अच्छा, इसमें जो, जो मेरा पर्सनल फेवरेट है वो ये, ये ब्लू वाला, और इसमें एक लेडीज़ मॉडल है। लेडीज़ मॉडल तो नहीं मतलब, लेकिन उसकी जो पैकेजिंग है वो उस तरह के सेम। ये बहुत ही प्यारे हैं, बहुत ज़्यादा होप सो आपको इसमें नज़र आ रहे हो। तो इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस हम आपको बताएंगे कि इसमें क्या स्पेसिफिकेशंस हैं और इसकी क्या क्या मतलब क्वालिटीज़ क्या क्या है इसमें। तो ये जो एक्सटेंडेड हमारे पास मॉडल है इसका, इसका नाम है T E D I O G। तो इन मॉडल्स में सिर्फ ये फ़र्क है, ये जी है, ये डी है और ये एम। ये मॉडल नेम है इसके, वो आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे। तो इसके स्पेसिफिकेशंस ये हैं कि ये जो earbuds हैं, इसकी जो ये डिवाइस है, जो केस है, उसकी कैपेसिटी है 500 एम ए एच, ठीक है। मतलब आप अप टू 48 आवर्स इसको चार्ज करके गुजार सकते हैं। मतलब सिर्फ ये ऑलमोस्ट 2 आवर्स लेगा चार्ज होने में, या ऑलमोस्ट 1.5 आवर्स से 2 आवर्स में ये चार्ज होगा, और उसके बाद ये 48 आवर्स इसकी कैपेसिटी है कि ये निकाल सकता है वो टाइम। और इस तरह जो ये ब्लू वाला हमारे पास है, इसकी कैपेसिटी है एट एटीन हंड्रेड एम एच, इसकी 500 एम एच है और इसकी 1800 एम एच, और ये 54 आवर्स जो है वो <clears throat> निकाल सकते हैं। तो अब अंदर वाले earbuds की बात करते हैं जो ये हैं, इनका जो टॉक टाइम है, मतलब आप लगा के कोई भी कॉल सुन सकते हैं अप टू 10 आवर्स तक, 10 घंटों तक ये आपकी नॉन स्टॉप कॉल चलाता रहेगा। अगर आपने कोई साउंड सुनना है, म्यूजिक सुनना है, फॉर एग्जांपल जिम जाते हैं, आप कहीं भी जाते हैं, तो आपने earbuds अपने कानों में लगाए हुए हैं, तो ये अप टू 9 आवर्स उस चीज़ को सपोर्ट कर सकते हैं। मतलब बगैर किसी चार्जिंग के ये 9 घंटे तक जो है वो साउंड चला सकते हैं, कोई भी म्यूज़िक चला सकते हैं। और इनका आप पूछ रहे होंगे कि अब आपने सोचा होगा कि इसका जो चार्ज टाइम है वो कितना है, कि अगर एक चीज़ जो है वो मैक्सिमम 7 से 8 घंटे या 9 घंटे निकालती है तो वो चार्ज कितनी देर में होती है। तो ये जो earbuds हैं वो इस डिवाइस में 1.5 घंटे में फुल चार्ज हो जाते हैं। मतलब आप सिर्फ इसको 1.5 घंटा देंगे और ये 1.5 घंटे में आपको 7 से 8 घंटे का टॉक टाइम देगा या म्यूज़िक टाइम, जो भी आपने इसमें करना आप उसमें कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो ब्लूटूथ है वो 5.2 है, इस मॉडल में 5.2 है, कुछ जो दूसरे मॉडल है उसमें 5.4 है।
इसकी कैपेसिटी, केस की कैपेसिटी है 500 हंड्रेड एम ए एच, इसकी है 400 हंड्रेड एम ए एच। तो इनमें कोई ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है। तो मतलब अगर ये 48 आवर्स करता है तो ये भी ऑलमोस्ट 48 आवर्स करता ही है। और इनका जो एयरबड्स के काउंट जो है वो 7 से 8 आवर्स तक है। उसके अलावा इसमें जो है वो बिल्ट इन सेंसर मौजूद है, ठीक है। आपने बस इसको ये करना है कि एक बार आपने मोबाइल से कनेक्ट किया, उसके बाद आपने इसको जस्ट ईयर्स में लगाना है और ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएंगे। अब मैंने आपको आगे जाके दिखाऊंगा कि मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। उसके बाद मैंने इसको वापस जब बॉक्स में रखा, जस्ट बंद किया, ब्लूटूथ मेरा वहाँ से ऑन है, तो ये ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। अब मुझे वहाँ पे कॉल आ रही है कि मैंने वैसे ही कोई साउंड सुनना है या मैंने मेरा दिल कर रहा है मैं सॉन्ग सुनूँ, तो मैंने ये निकाला, अपने कान में लगाया और ऑटोमेटिकली जो है ये अब मेरे मोबाइल के साथ कनेक्ट हो गया, ठीक है। ये इसका फीचर्स है। और इसके अलावा इसमें एक बटन है, ये आपको बटन शो हो रहा होगा। इस वाले में बटन है, दूसरे मॉडल्स में सेंसर है, मतलब बटन नहीं है, जस्ट सेंसर है। वहाँ पे आप टैप करेंगे तो आपको फील हो जाएगा। तो अब आपने ये एयरबड्स लगाए हुए हैं, आपको कोई कॉल आ रही है, आपका मोबाइल काफ़ी दूर पर हुआ है, तो आपने इसको जस्ट एक बार बटन को टैप करना है और आपकी कॉल यहाँ पे एक्टिव हो जाएगी। और आपने जब कॉल डिक्लाइन करनी है, काटनी है, तब भी आपने इसको बस एक टैप करना है। और इसमें क्वालकॉम, क्वालकॉम का जो है वो mic, built in mic use, इसमें जो है बिल्ट इन माइक है क्वालकॉम का, कॉल स्पेशली कॉल्स के लिए। तो कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल है आपके पास या आपके पास कोई भी आईफोन है, तो आप उसको जब कनेक्ट करेंगे तो इसका जो बिल्ट इन माइक है वो यूज़ होगा कॉल के लिए। इसका ये मतलब है कि आपका मोबाइल कहीं भी पड़ा हो और आपने बस ये earbuds लगाए हुए हैं, वो कनेक्ट है, तो आपने कॉल उससे सुन सकते हैं, आपकी आवाज़ जो है वो दूसरों को क्लियर कट जाएगी, उसका कोई भी इशू नहीं होगा। बड़ी मैंने खुद ही यूज़ किया, स्मूथ आवाज़ है। मैंने दरअसल कॉल पे बात की थी अभी थोड़ी देर पहले, तो वो यही यूज़ करके की थी और बिल्कुल बेहतरीन आवाज़ है। तो अब छोटी सी डिटेल आप ये है कि इसके इसकी चार्जिंग कैपेसिटी है 48 आवर्स, अंदर एयरबड्स जो है वो आपको 9 आवर्स तक का टाइम देते हैं और आप कोई भी साउंड सुन सकते हैं 9 घंटे तक नॉन स्टॉप। और ये चार्ज कितनी देर में होते हैं, जो अंदर वाले एयरबड्स हैं वो 1.5 घंटे में, और ये जो बाहर वाला केस है ये भी 2 घंटे में फुल चार्ज। मतलब आपने इसको एक बार चार्ज किया तो आपने 3 दिन बेफिक्र होता ना कि आपका चार्जिंग कहीं नहीं जाती, ठीक है। तो आपने आप इसको दो, आपने इन दोनों को यूज़ करना है वो भी कर सकते हैं, आपने जस्ट एक यूज़ करना है तो आप एक भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे आप एक एक यूज़ करके इसके जो बैटरी टाइम है वो 24 आवर्स तक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये 9 घंटे चली, फिर उसके बाद आपने ये डाल दिया, फिर ये चला लिया, फिर उसके बाद आप तब तक जब आप तक जबकि इसकी बैटरी ख़त्म होनी है तो ये जो आपका दूसरा वो फुल चार्ज और क्या होगा। अच्छा, उसके अलावा इनमें जो चार्जिंग है वो चार्जिंग पोर्ट है वो टाइप सी है। जो लेटेस्ट चार्जिंग, जो लेटेस्ट कैब केबल है टाइप सी की, वो इनको सपोर्ट करती है, ठीक है। और इसके अलावा जो है ये वाटर प्रूफ है, मतलब आप लगा के नहाएं धोएं जो मर्ज़ी करें, मुंह धोएं, कुछ भी नहीं होने लगा इनको। अब आपको मैं छोटा सा ट्यूटोरियल दूंगा कि आपने इसको कनेक्ट कैसे करना है। मेरे पास आईफोन है तो मैं इसमें आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। आपने इसको केस को ओपन किया, दोनों को आपने एट अ टाइम केस से निकाला और उसके बाद ये जो बटन है यहाँ पे आपने इसको 2 बार प्रेस करना है, ठीक है। जब आपने इसको 2 बार प्रेस किया तो इसकी जो लाइट है वो ब्लिंक होने लग जाएगी अंदर से। अब यहाँ पे आप देखिए मेरे पास दोनों यहाँ पे शो हो गए हैं।
तो सबसे पहले मैं लेफ्ट वाला कनेक्ट करूँगा। जैसे ही लेफ्ट वाला कनेक्ट हो गया उसके बाद मैंने राइट वाले पे क्लिक किया, तो देखिए मैंने लेफ्ट वाला कनेक्ट किया, उसके बाद मैंने राइट वाला कनेक्ट किया। ये देखें, ये लेफ्ट वाला मैंने कनेक्ट किया। अब यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा कि मैंने लेफ्ट वाला कनेक्ट है लेकिन राइट वाला डिस्कनेक्ट है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आपने लेफ्ट वाला कनेक्ट हो गया तो इस दोनों में जो है वो आपको साउंड सुनाई देगा। वो लेफ्ट राइट वाला भी है कि अब आपने एक वापस रखा, अब जब आपने दोनों यूज़ करना है तब आपको जस्ट लेफ्ट वाला कनेक्ट शो होगा कि लेफ्ट वाला कनेक्ट है, लेकिन आवाज़ आपको दोनों में आएगी। अब जब मैंने यहाँ से मैंने ये बंद किया तो यहाँ से डिस्कनेक्ट हो गया। अब जब मैंने राइट वाला अपने कान में लगाया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको शो होगा कि राइट वाला ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो गया होगा। तो ये फीचर है इसका, बेहतरीन है। अब मैंने जैसे ही इसको बंद किया तो वहाँ से भी ऑफ हो जाएगा। तो ये earbuds की अपनी ऐप भी है, इसका नाम है एवियोट साउंड एक्स एक्स एक्स, ठीक है। ये आपको डिस्प्ले आ रहा होगा, यहाँ से आप इसके बटन की सेटिंग कर सकते हैं कि आप इसको डबल टैप करें तो राइट वाले को टैप करें तो क्या हो, लेफ्ट वाले को टैप करें तो क्या हो। और इसकी आप ई क्यू सेटिंग भी कर सकते हैं, मतलब आप अपनी अपनी मर्जी से कोई साउंड ऊपर नीचे कर सकते हैं, कोई बुफर आपको ज़्यादा अच्छा लगा आप उसको अप कर सकते हैं, कोई फ्रीक्वेंसी लो कर सकते हैं। जिनको भी ई क्यू का पता वो पता होगा इक्वलाइज़र का कि वो कैसे वर्क करता है, आप वो उसकी सेटिंग कर सकते हैं, आप इसके बटन की सेटिंग कर सकते हैं, और जो भी फीचर्स हैं वो आपको इस ऐप में शो हो जाएंगे। तो ये ऐप है इसकी, आप इसको डाउनलोड करके कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो प्राइस है वो प्राइस रेंज ये है कि ये वन फिफ्टी डॉलर से लेके वन नाइन्टी डॉलर्स तक इसके जो मॉडल्स हैं वो इस कैटेगरी में फॉल करते हैं इस प्राइस में।